इस वीडियो लेक्चर में हमें BSc 1st Year की विद्युत चुंबकी के अंतर्गत समविद्युत क्षेत्र में स्थित परावैद्युत गोले के कारण विद्युत क्षेत्र क्या है, clausius mossotti relation क्या है, इसके बारे में अध्ययन करना है। तो माना किसी समविद्युत क्षेत्र ई जीरो में आर त्रिज्या तथा एप्सिलॉन आर परावैद्युतांक का एक समांगी गोला स्थित है। निर्देश तंत्र का मूल बिंदु गोले के केंद्र पर है। निर्देश तंत्र का मूल बिंदु गोले के केंद्र पे है तथा जेड अक्ष समविद्युत क्षेत्र ई जीरो की दिशा में है। तो गोले में जेड दिशा के अनुदिश ध्रुवण पी प्रेरित हो जाता है, जो कि गोले के बाहर और अंदर विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रताएं होती हैं वो परिवर्तित कर देता है तथा गोले से बहुत दूर स्थिति पर जो विद्युत क्षेत्र है वो एक समान रूप में माना जा सकता है, लेकिन गोले के समीप तथा गोले के अंदर जो विद्युत क्षेत्र है उसका मान है वो परिवर्तित हो जाता है। तो सर्वप्रथम बात करें कि पराविद्युत गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, ई एन का मान क्या होगा। तो माना विद्युत क्षेत्र ई इन आरोपित विद्युत क्षेत्र ई जीरो तथा परावैद्युत गोले में प्रेरित विद्युत ध्रुवण पी के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र ई पी के सदिश योग के बराबर होता है। अतः ई इन बराबर E zero plus E P. चूँकि हम जानते हैं कि ई पी बराबर minus P upon three epsilon naught होता है, अतः ई इन बराबर E zero minus P upon three epsilon zero तथा पी बराबर होता है एप्सिलॉन जीरो काई ई इन। यहाँ पर काई है वो विद्युत क्षेत्र की प्रवृत्ति है तथा पराविद्युत की जो विद्युत प्रकृति काई बराबर एप्सिलॉन आर माइनस वन होती है, अतः पी बराबर epsilon naught into epsilon R minus one into E in. अतः समीकरण तीन और चार से ई इन बराबर E zero minus epsilon zero into epsilon R minus one E in upon three epsilon zero प्राप्त होगा। और जब इसको हम सरल करते हैं, सोल्व करते हैं, तो ई इन बराबर हमें प्राप्त होता है three upon two plus epsilon R E zero. चूँकि एप्सिलॉन आर की वैल्यू हमेशा एक से बड़ी होगी, अतः ई इन की जो मान है पराविद्युत गोले के अंदर जो विद्युत क्षेत्र का मान है वो बाह्य समविद्युत क्षेत्र से कम प्राप्त होगा, अर्थात E in less than E zero होगा तथा पी बराबर three epsilon zero into epsilon R minus one upon epsilon R plus two into E zero समीकरण छः के अनुसार प्राप्त होगा। तो समीकरण छः से ज्ञात है कि पराविद्युत में ध्रुवण P भी आरोपित विद्युत क्षेत्र की दिशा में ही प्रेरित होता है। दूसरी बात करें कि पैराविद्युत गोले के बाहर विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, ई आउट का मान क्या होगा, तो चूंकि ई आउट बराबर E zero plus E dash, यहाँ ई जीरो है वो आरोपित विद्युत क्षेत्र है तथा ई डैश है ध्रुवित गोले के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र है। चूँकि हम पहले भी ज्ञात कर चुके हैं कि किसी पी ध्रुवण वाले गोले के बाहर निर्देशांक आर थीटा बिंदु पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक है वो इस सूत्र से दिया जाता है। तो ई डैश बराबर two P R cube cos theta upon three epsilon zero R cube R cap plus P R cube sine theta upon three epsilon zero R cube theta cap, समीकरण नंबर आठ। अतः ई आउट बराबर E zero plus E dash का मान रख दिया जाता है यहाँ two P R cube cos theta upon three epsilon zero R cube R cap plus two P P R cube sine theta upon three epsilon R cube theta. अब चूंकि समीकरण नौ में जो पी का मान जो समीकरण छः में प्राप्त किया था यदि वो रखते हैं तो ई आउट बराबर हमें प्राप्त होता है ई आउट बराबर E zero plus two R cube into epsilon R minus one upon R cube into epsilon R plus two E zero cos theta R cap plus R cube into epsilon R minus one upon R cube epsilon R plus two E zero sine theta theta cap समीकरण दस के अनुसार हमें प्राप्त होता है। अब यदि हम दूसरे पॉइंट की बात करें कि पैराविद्युत माध्यम में स्थित आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र और गाउस के नियम क्या होंगे, तो इसके अनुसार हमने माना कि प्लस क्यू बिंदुवत आवेश को केंद्र मानकर एक स्मॉल आर त्रिज्या का काल्पनिक गोला खींचा, तो इस गोले के अंदर ध्रुवण के कारण बद्ध ऋण आवेश औसतन रूप से बद्ध धनावेश से अधिक होता है। अतः गोले के अंदर कुल बद्ध आवेश का जो सम्मिलित मान है वो प्लस क्यू से कम होगा, क्योंकि यहाँ पर बद्ध नेगेटिव आवेश ज़्यादा है तो प्लस क्यू से इसका जो टोटल मान है वो कम होगा। माना गोले के केंद्र पर प्रेरित ध्रुवण द्वारा पृष्ठ घनत्व माइनस सिग्मा पी बराबर माइनस पी कूलाम पर मीटर स्क्वायर है। अतः गोले के पृष्ठ पर जो जिसकी त्रिज्या आर है कुल ऋणावेश बराबर क्यू बाउंडेड क्यू बी बराबर four pi R square into P. अतः कूलाम के नियम से गाउसीय पृष्ठ पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी ई बराबर Q में से ये आवेश Q भी घट जाएगा तो Q minus four pi r square P upon four pi epsilon zero r square r cap तथा हम जानते हैं कि P बराबर एप्सिलॉन जीरो काई ई तो E का मान समीकरण एक से समीकरण दो में रखेंगे तो P बराबर epsilon zero chi Q minus four pi r square P upon four pi epsilon zero r square r cap. जब इसको सोल्व करते हैं तो P बराबर chi Q upon four pi into one plus chi r square r cap प्राप्त होता है तथा केंद्र पर जो प्रभावी कुल आवेश है Q वो प्राप्त होता है Q minus four pi r square into P. इसलिए Q बराबर small q upon one plus chi तथा एप्सिलॉन आर बराबर वन प्लस काई, अतः प्रभावी आवेश Q बराबर Q बटा एप्सिलॉन आर। चूँकि एप्सिलॉन आर का मान एक से अधिक होता है तो प्रभावी आवेश है वो घट जाता है। तथा परावैद्युत माध्यम के लिए विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होगी E बराबर वो होगी Q बटा four pi epsilon zero epsilon R R square R cap तथा निर्गत विद्युत फ्लक्स फ्लक्स की परिभाषा से close surface integral E dot D A बराबर Q बटा एप्सिलॉन यानी कि ई डॉट डी ए समाकलन बंद पृष्ठ एस पे ई डॉट डी ए बराबर Q अपॉन एप्सिलॉन। यदि स्वतंत्र आवेश Q का आयतन आवेश घनत्व रो फ्री है तो Q बराबर volume integration rho D V rho free into D V तथा D बराबर एप्सिलॉन ई होता है। अतः वन बाई एप्सिलॉन पृष्ठ समाकल डी डॉट डी ए बराबर आयतन समाकल rho free into D V. But Gauss divergence theorem से जो पृष्ठ समाकल को आयतन समाकल में परिवर्तित करती है तो पृष्ठ समाकल डी डॉट डी ए बराबर आयतन समाकल del dot D D V. अतः जो समीकरण सात और आठ से हम तुलना करें तो डेल डॉट डी बराबर रो फ्री प्राप्त होता है, डेल डॉट डी बराबर रो फ्री। तो समीकरण नौ गॉस प्रमेय का अवकल रूप है, इसे मैक्सवेल का प्रथम समीकरण भी कहते हैं। इस समीकरण से ज्ञात होता है कि विद्युत क्षेत्र विद्युत विस्थापन सदिश डी की उत्पत्ति केवल स्वतंत्र आवेश के कारण ही उत्पन्न होती है, क्योंकि समीकरण नौ से इसके व्यंजक से इसका जो डाइवर्जेंस है वो आवेश घनत्व रो फ्री पे ही डिपेंड करता है। अतः विद्युत विस्थापन डी की उत्पत्ति है सिर्फ और सिर्फ है मुक्त आवेश के कारण ही, स्वतंत्र आवेश के कारण ही प्राप्त होती है। अगला हमारा जो बिंदु है वो है clausius mossotti संबंध।
clausius mossotti संबंध की उत्पत्ति करें तो उसके लिए जो नामांकित चित्र है वो निम्नानुसार है। तो जब किसी पैराविद्युत को आवेशित समांतर प्लेटों के बीच रखते हैं तो पैराविद्युत के किसी परमाणु पर न केवल आरोपित बाह्य क्षेत्र कार्य करता है, बल्कि पैराविद्युत के अन्य परमाणुओं के द्विध्रुवों के विद्युत क्षेत्र भी कार्य करते हैं। इसलिए पैराविद्युत के किसी एक परमाणु पर कार्यरत विद्युत क्षेत्र लगाए गए बाह्य क्षेत्र से भिन्न होता है। पैराविद्युत के एक परमाणु पर कार्यरत विद्युत क्षेत्र को स्थानीय क्षेत्र लोकल फ़ील्ड भी कहते हैं। तो पैराविद्युत के जिस क्षेत्र पर स्थानीय क्षेत्र ज्ञात करना है, वहाँ उसको हम केंद्र ओ मानकर इतना बड़ा गोला खींचते हैं कि जिसके बाहर पैराविद्युत माध्यम को सतत और समागी माना जा सके तथा अंदर परमाणुओं की विविध संरचना डिस्क्रीट स्ट्रक्चर से बना माना जा सके हैं। तो गोले के केंद्र ओ पर स्थानीय क्षेत्र विद्युत चार प्रकार के विद्युत क्षेत्रों से मिलकर बना होता है। ये जो आवेशित प्लेट हैं, आवेशित प्लेटों पर जो फ्री आवेश है वो sigma plus free, sigma minus free है। प्रेरण द्वारा पॉजिटिव के अंदर की साइड में माइनस सिग्मा पी फ्री और नेगेटिव प्लेट के अंदर की सिर्फ़ जो पॉजिटिव आवेश प्रेरित होता है सिग्मा प्लस फ्री होता है। ये गोला है जिसके अंदर ई थ्री ज़ीरो दिखाया गया है, E two P upon three epsilon है, E zero sigma free upon epsilon naught है तथा ई वन है वो minus sigma P upon epsilon naught है, क्योंकि ई वन की डायरेक्शन है वो ई ज़ीरो की डायरेक्शन से अपोजिट है। तो जो स्थानीय क्षेत्र है ई एल वो E zero plus E one plus E two plus E three, इन चारों प्रकार के विद्युत क्षेत्रों के योग के बराबर माना जा सकता है, जहाँ पर ई ज़ीरो आरोपित बाह्य विद्युत क्षेत्र, ई वन पैराविद्युत के बाह्य जो सीमांत पृष्ठों पर प्रेरित ध्रुवण आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र है, ई टू गोले के पृष्ठ पर प्रेरित ध्रुवण आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र है जब गोले वाले भाग को हटा दिया जाता है, तथा ई थ्री गोले के अंदर अन्य द्विध्रुवों के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र है। जब इन क्षेत्रों की गणना करते हैं तो सर्वप्रथम हम बाह्य विद्युत क्षेत्र ई ज़ीरो की बात करें तो पैराविद्युत की अनुपस्थिति में आवेशित प्लेटों के मध्य विद्युत क्षेत्र बाह्य विद्युत क्षेत्र कहलाता है। यदि प्लेटों पर मुक्त पृष्ठ आवेश घनत्व सिग्मा फ्री पॉजिटिव प्लेट पे था minus sigma free negative plate पे हो तो बिंदु ओ पर जो बाह्य क्षेत्र होगा ई ज़ीरो वो होगा sigma free upon epsilon naught या डी अपॉन एप्सिलॉन नॉट, क्योंकि डी बराबर सिग्मा फ्री विद्युत विस्थापन सदिश होता है। सेकंड जो क्षेत्र है ध्रुवण क्षेत्र ई वन, तो धनात्मक प्लेट की ओर पैराविद्युत के पृष्ठ पर ऋणावेश तथा ऋणात्मक प्लेट की ओर पैरावैद्युत पृष्ठ पर धनावेशित, धनावेश प्रेरित हो जाता है। यदि पैरावैद्युत के विपरीत पृष्ठों पर प्रेरित आवेश घनत्व sigma plus plus sigma P तथा माइनस सिग्मा पी हो तो बिंदु ओ पर जो विद्युत क्षेत्र होगा ई वन बराबर minus sigma P upon epsilon naught या minus P upon epsilon. Minus का साइन इसलिए है क्योंकि ये बाह्य विद्युत क्षेत्र के अपोजिट डायरेक्शन में कार्य करता है। और यहाँ पर P बराबर सिग्मा P पैरावैद्युत में प्रेरित ध्रुवण है। नेक्स्ट जो विद्युत क्षेत्र है E2, यदि प्लेटों के मध्य पैरावैद्युत में से गोले वाला भाग को यदि हटा दिया जाता है तो संधारित्र के धन प्लेट की ओर वाले अर्ध गोलार्ध में धनावेश तथा ऋण प्लेट की ओर वाले अंतः गोलार्ध में ऋणावेश प्रेरित हो जाता है। इस पैराविद्युत रहित गोलीय भाग ध्रुवित गोले के समान माना जा सकता है। ऐसे ध्रुवित गोले के कारण बिंदु ओ पर जो विद्युत क्षेत्र का मान होता है वो होता है P upon three epsilon naught. अतः ई टू बराबर P upon three epsilon naught इसकी दिशा ई जीरो की दिशा में ही होती है। नेक्स्ट जो विद्युत क्षेत्र है चतुर्थ प्रकार का, वो विद्युत क्षेत्र ई थ्री है। ये गोले के अंदर उपस्थित द्विध्रुवों के कारण ओ पर विद्युत क्षेत्र है। सामान्यतः ई थ्री का मान शून्य या लगभग नगण्य होता है, अतः यहाँ इस गणना में इसका मान हमने नगण्य लिया है, छोड़ दिया है, इसको काउंट नहीं करेंगे। अतः स्थानीय क्षेत्र E L, local field E L बराबर sigma free upon epsilon naught minus sigma P upon epsilon naught plus P upon three epsilon या ई एल बराबर D upon epsilon zero minus P upon epsilon zero plus P upon three epsilon zero. इसे हमने समीकरण नंबर पाँच दे दिया है। बट हम जानते हैं कि डी बराबर एप्सिलॉन ई प्लस पी, अतः ई एल बराबर D minus P upon epsilon naught plus P upon three epsilon zero. यहाँ पर ये जो व्यंजक है वो ई के बराबर होगा, अतः ई एल बराबर E plus P upon three epsilon zero, इसे हमने समीकरण नंबर छः दे दिया है। यहाँ पर जो ई है, विद्युत क्षेत्र ई मैक्सवेल विद्युत क्षेत्र तथा ई एल स्थानीय क्षेत्र को लोरेंज विद्युत क्षेत्र कहते हैं। मैक्सवेल क्षेत्र ई एक स्थूल क्षेत्र होता है, मैक्रोस्कोपिक होता है, वृहत क्षेत्र होता है और परमाणुओं के लिए औसत रूप से इसका मान नियत रहता है। इसका मान संपूर्ण परावैद्युत में नियत रहता है और ये औसत मान को है वो व्यक्त करता है। लोरेंज क्षेत्र एक सूक्ष्म क्षेत्र होता है तथा पैराविद्युत के किसी एक परमाणु पर लगता है।
इस क्षेत्र के कारण परमाणु अधिक प्रभावी ढंग से ध्रुवित होता है। स्थानीय क्षेत्र के प्रभाव से परमाणु में द्विध्रुव आघूर्ण स्मॉल पी क्षेत्र की दिशा में प्रेरित होता है तथा द्विध्रुव आघूर्ण पी का मान स्थानीय क्षेत्र ई एल के समानुपाती होता है, अतः P proportional to E L या पी बराबर अल्फा ई एल। यहाँ पर जो अल्फा है वो परमाणुविक ध्रुवणता है। यदि पराविद्युत में परमाणुओं की संख्या प्रति एकांक आयतन में कैपिटल एन है तो प्रति एकांक आयतन में कुल जो द्विध्रुव आघूर्ण होगा उसे कैपिटल पी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो कैपिटल पी बराबर एन पी बराबर एन अल्फा ई एल। यहाँ यदि हम ई एल का मान रख देते हैं तो पी बराबर N alpha into E plus P upon three epsilon naught. या समीकरण आठ को सब सोल्व करते हैं तो पी बराबर N alpha E upon one minus N alpha upon three epsilon naught प्राप्त होता है। चूँकि पी बराबर एप्सिलॉन जीरो काई ई भी होता है, अतः पी बराबर एप्सिलॉन जीरो काई ई बराबर N alpha E upon one minus N alpha upon three epsilon naught. जब इसको सोल्व किया जाता है तो काई बराबर हमें प्राप्त होती है N alpha upon epsilon upon one minus N alpha upon three epsilon naught, जिससे N alpha upon three epsilon बराबर chi upon chi plus three, लेकिन काई बराबर एप्सिलॉन आर माइनस वन होता है, अतः इस समीकरण में काई की वैल्यू रखें तो N alpha upon three epsilon naught बराबर epsilon R minus one upon epsilon R plus two प्राप्त होता है। इसे हमने समीकरण ग्यारह दे दिया है। तो जो समीकरण ग्यारह है ये clausius mossotti संबंध है। N alpha upon three epsilon naught बराबर epsilon R minus one upon epsilon R plus two, यानी कि परमाणुविक ध्रुवणता तथा विद्युतशीलता में जो संबंध शो होता है, विद्युत प्रवृत्ति और परमाणुवीय ध्रुवणता की बात करें या विद्युतशीलता और परमाणु ध्रुवणता की बात करें तो इनमें जो संबंध प्रकट करने वाला जो रिलेशन है, समीकरण है, वो clausius mossotti संबंध कहलाता है। यदि पराविद्युत का परमाणु भार एम ए, घनत्व रो तथा एवोगैड्रो संख्या एन ए है तो प्रति एकांक आयतन में जो परमाणुओं की संख्या होगी कैपिटल एन बराबर rho N A by M A. इसकी वैल्यू यदि समीकरण ग्यारह में पुट करके सोल्व करते हैं तो हमें जो समीकरण प्राप्त होता है वो प्राप्त होगा N A alpha upon three epsilon naught बराबर M A by rho into epsilon R minus one upon epsilon R plus two. तो समीकरण बारह है वो भी clausius mossotti संबंध का ही रूप है।